यानी पूरे के पूरे यूपी में घटनाक्रम का दिन है। यूपी को दोबारा फतेह करने के लिए बीजेपी ने भी कमर कस ली है। प्रधानमंत्री मोदी दस दिन के अंदर यूपी के चार दौरे करने वाले हैं। इसमें उनका दोबारा वाराणसी जाने का कार्यक्रम भी है। इसी संदर्भ में आज दिल्ली में होने वाली चाय नाश्ता पार्टी भी अहम बताई जा रही है। पीएम के साथ चाय नाश्ता पार्टी में यूपी और उत्तराखंड के चालीस सांसद शिरकत करेंगे। ये दोनों राज्य चुनाव वाले हैं। माना यही जा रहा है कि मुलाकात में चुनाव की तैयारियों पर चर्चा हो सकती है। संसद के शीत सत्र के दौरान पीएम इस तरह की चार मीटिंग्स कर चुके हैं। कल बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ उन्होंने मध्य प्रदेश के सांसदों के साथ मुलाकात की। आज की मुलाकात में क्या बात निकल कर आती है, इस पर विस्तार से चर्चा होगी। लेकिन अभी देखिए पीएम के मिशन यूपी पर यह रिपोर्ट।
काशी तो अविनाशी है। काशी में एक ही सरकार है, जिनके हाथों में डमरू है उनकी सरकार है।
कभी हिंदुत्व कार्ड,
हर हर महादेव, हर हर महादेव।
कभी विकास के दावे, योजनाओं की हरी झंडी हो या फिर तोहफों की बौछार, चुनावी मौसम में यूपी की गलियां सियासी वादों से पटनी शुरू हो गई हैं, जहां बीजेपी एक बार फिर पीएम मोदी की अगुवाई में यूपी में दोबारा इतिहास रचने के इरादे से मैदान में उतरी है। यही वजह है कि पीएम मोदी यूपी में ताबड़तोड़ दौरे करने जा रहे हैं। अठारह से अट्ठाईस दिसंबर के बीच चार बार यूपी जाएंगे। अठारह को शाहजहांपुर में गंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखेंगे। इक्कीस दिसंबर को प्रयागराज में दो लाख महिला कर्मचारियों के कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। तेईस दिसंबर को अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी का दौरा करेंगे और वहीं अट्ठाईस दिसंबर को कानपुर में मेट्रो परियोजना का लोकार्पण करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने दिल्ली के लिए यूपी को अपनी कर्मभूमि बताया तो यूपी की जनता ने उन्हें सर आंखों पर बैठाया। दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने मोदी के चेहरे पर यूपी में विरोधियों का सूपड़ा साफ कर दिया था। वहीं दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में भी बीजेपी पीएम मोदी के चेहरे के साथ मैदान में उतरी और रिकॉर्ड तोड़ जीत हासिल की।
भारत के लिए जितना महत्वपूर्ण स्वराज है, उतना ही महत्वपूर्ण सुराज भी है।
BJP की नजर एक बार फिर पूर्वांचल पर है, जिसने बीजेपी को लखनऊ की गद्दी पर काबिज किया। यही वजह है कि दो दिन के काशी दौरे के बाद एक बार फिर दस दिन के अंदर प्रधानमंत्री मोदी काशी का दौरा करेंगे, जहां से वो पूर्वांचल की सियासत को साधने की कोशिश करेंगे। उधर यूपी सरकार ने अनुपूरक बजट पेश किया, जिसमें किसानों से लेकर महिलाओं तक के लिए तोहफों का पिटारा खोल दिया। प्रदेश में चौबीस घंटे बिजली आपूर्ति के लिए पावर कॉरपोरेशन को दस अरब की धनराशि, हर घर बिजली योजना के लिए अलग से एक सौ पचासी करोड़, खेल विभाग को अनुपूरक बजट में दस करोड़, काशी विश्वनाथ दर्शन के लिए दस करोड़, किसान और वृद्धावस्था पेंशन के लिए छह सौ सत्तर करोड़।
यही कहने के लिए आए हैं, हम यही कहने के लिए आए हैं कि जो स्पीड सरकार ने बढ़ाई है वो उत्तर प्रदेश को नंबर एक राज्य के रूप में देश के अंदर आगे बढ़ाने के लिए वह स्पीड फिर से स्पीड ब्रेकर न आने पाए, इस दृष्टि से हम लोगों ने इस कार्य को आगे बढ़ाया। और एक्सप्रेसवे, मेडिकल कॉलेजेस का निर्माण ये उसी श्रृंखला का हिस्सा है।
बहरहाल एक बार फिर प्रधानमंत्री मोदी ने यूपी की जिम्मेदारी अपने कंधों पर उठाई है, जहां बीजेपी मोदी का मैजिक दोहराने की उम्मीद के साथ दो हज़ार बाईस के सियासी मैदान में उतरने की तैयारी कर रही है। लखनऊ से कुमार अभिषेक के साथ आज तक ब्यूरो।